अच्छाई और बुराई के रास्ते कैसे धीरे धीरे आसान होते जाते हैं और बुराई के आसान रास्ते कैसे गहरी दलदल में बदल जाते हैं गुरा की ऐसी दलदल जो सब कुछ दिगल जाती है लाइफ के इस वीशे सर्कल में मेरा दिल मानो यही स्पेस ढून रहा था अब मानो सपनों को रॉकेट लॉंचर मिल गया और विक्टिम के किरदारों पर खड़ी होती है कुनहा का आएमो देखकर हम गुनेगार के करेक्टरिस्टिक समझने की कोशिश कर रहे होते हैं और इसी करेक्टरिस्टिक की छवी को हम सेस्पेक्ट में देखने की कोशिश करते हैं लेकिन जब यही समझना मुश्किल हो के विक्टिम का असल कृदार क्या था, तो इन्विस्टिगेशन के तार को जोड़ना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। यह केश भी बिल्कुल ऐसा ही था, एक बंध किताब की तरह था, जिसके पन्ने पलटने के वजाए हम कुछ अलगी पन्ने पलट रहे थे, और वलस्ते जा रहे थे. रुके में रुके, आप अंदर नहीं जा सकते हैं। हाथ अटाओ, हाथ अटाओ। राटाओ। क्या अफ़त आ गई? तुम निता लोग बहुत जल्दी रंग बदलते हो, हाथ? जब तुम्हारी पार्टी को चंदा की जरूरत थी, तब मेरे पती की आरती उतारते थे. और आज जब वह मुसीबत में तो? काम बोलो, काम. तुमने प्रॉमिस किया था कि इस बार इलेक्शन में तुम अपनी पार्टी से मुझे टिकेट दिलवाओगे. अले, क्या करोगी पॉलिटिक्स में आके? तेरा पती करोडो का बिजनेस छोड़कर भागा है. दो नंबर का बिजनेस. अले, तो क्या फर्क परता है? जैसे तेरी पती को सबोर्ट कर रहा था, तुझे भी करूँगा. मुझे इस काले धंदे में अपने हाथ काले नहीं करना है. मुझे पॉलिटिक्स की सफेद ही पहननी है. देख, मैं ऐसी औरत को टिकेट नहीं दिलवा सकता, जिसका पती का काला चिट्था खुलने वाला है. ठीक है. तो यह काम करते है कि मैं मेडिया में खुद यह चिट्था खोल देती हूँ. अनॉंस कर देती हूँ, कि स्पेशल सेल जिस कुंडली किंग को ढून रहा है वह कोई और नहीं. मेरा पती है. और तुम उसके वाइट कॉलर्ड पाटनर हूँ. कल एक नंबर यसी का होगा, सपना ग्रूप ऑफ इंडुस्ट्रीज और दो नंबर जेसी, जे इंति कॉल्स. अच्छा तु कल की बुकिंग शुरू कर, मैं बात करता हूँ. मेडम, 272 क्लाइंट्स ने 12 नंबर्स पर 16 से ज्यादा इंवेस्ट किया है. सिर्फ 3 और 7 नंबर उपर गये हैं, बाकी सब नीचे. कुल मिलाकर आज का 11 लाग से ज्यादा का प्रोफिट है. अरे भाण में गया तुम्हारा प्रोफिट और भाण में गही नंबर्स? मुझे बताओ कि आज अविनाश कौन से मोबाइल नंबर यूज़ कर रहा है. बोल न अविन. अविनाश मैं पायल बोल रही हूँ. कहा हो तुम? कितनी बार बोला है तुझे? फोन पे लोकेशन मत पूछा कर. भगोडे तुम हो गए और लाइफ मेरी बरबाद हो गई है. अच्छा, आज का पैसा कलेक्ट हुआ? तुम्हें सिर्फ प्रॉफिट की पड़ी है न? हां? अरे मेरा तो छोड़ो लेकिन कभी तुमने ये जानने की कोशिश की कि बच्चे कैसे हैं? अच्छा, चल बात करवा बच्चे से. बच्चो को यहां रखके मैं तुम्हारा ये सटा चार्ट दिखाऊं? तुमने कभी भी सोचा है कि अगर तुम्हारी वज़े से पुलिस मुझे उठा के लेगी ये तुम्हारी दुश्मनी से किसी ने मुझे गोली से उड़ा दिया तो, तो हमारे बच्चो का क्या होगा? पायल, तुम बिल्कुल भी टेंशन मतलों, हां? मैं तुम सबको लेकर फॉरिंग कंट्री शिफ्ट होने की प्लान बना रहा हूँ. चल, अब बता, बच्चे कहा हैं? तुम दोनों ने इतना ही हल्ला करना है तो अपने घर जाकर करो. इतना भी घंबन मत करो परीदी, मेरी मॉम ने भी आपकी मॉम पे बहुत अहसान किये हैं. और क्या आप हमारे घर पे आके कभी रही नहीं? हमें ना तुम दोनों से बात नहीं करनी हैं. जब से आयो, सवर में दर्द करके रखा हुआ है. अजी, थैंक यू. मा, यह पाहल मासी के बच्चों को यहां से भीजिए. अब और बर्दाश्ट नहीं कर सकते इं दोनों को. बड़ी, तुम्हारे मौसा मौस इत्रती आत्रा से आ जाएंगे, तो ले जाएंगे बिटा. मा, वो लोग कहीं तीर तीर पर नहीं गये हैं. हमें पता है, वो लोग ना आयाशी कर रहे होंगे कहीं, और अपनी आवद को यहां ठोल गए. सौरी दीदी, वो गल्थी से गिर के आता, बर डूंट परी मैं ममा से के के नहीं मगवाद हूंगी. तुमको पता इसमें कितना इंपोर्टेंट डाटा था हमारा? दीदी! परी, वीदी ने सौरी बोला ने बिटा? मा, मा, आपना इन दोनों को बिठा कर आर्टी उतारियेंगी, हम जा रहे हैं यहां से! परी! देख पहल, दो साल से हम दोनों एक दूसरे के साथ हैं. अब अपने पती की वज़े से मुझसे रिष्टे क्यों इगाल रहे हैं? मतलब इस बार भी इलेक्षन में टिकेट नहीं दोगे मुझे. विलाल मैं तुझे महिला समाज का अध्यक्ष बनाना चाहता हूँ. तुछा सोशल वक कर, नाम होगा, फिर आगे इलेक्षन में खड़े होने लाइक भी बन जाएगी तु. महिला देक्ष का गाजर देखा है, मुझसे पल्ला जाणना चाहते हो ना? अरे मैं तुझे वाइट कॉलर कमी नी बनने के ताव जिखा रहा हूँ. हलो दीदी? हाँ? आज फिर से तुम्हारे बच्चों का हमारी बेटी से जगड़ा हो गया. तुम आके ले जाओ अपने बच्चों को. बस थोड़े दिन और हैंडल कर लो ना उने. हैंडल नहीं कर सकती पायल. रिमादी, मैं आपको बाद में फोन करती, कुछ अरजिन काम आ गया. हाँ, ओकी भाई. जोड़ो, आदे बहुत रूपर चलो. जोड़ो उसे पादल अविनाश अपकश लगा लुके ले में बने, यहां गया, उसने अभी इसे देखिया. तो अविनाश नहीं को बता देगा, मुस्यमात यहां अजिक न मैं अधर. कमाल्यूस है पायल! स्पेशल सेल वालों ने खांडवा के एक जोच्छी को ये सोच कर उठा लिया कि वो ही असलिकुन लिखेंगे अब तो अविनाश भाया यहां भूल कर भी नहीं लोटेंगे और हम अजे मारेंगे मैं धंदा समालूँगा और तुम पॉलिटेंगे यह अंदर कौन है? कोई नहीं है! माताओ! मैं कोई Sir, सः, मेरी बेटी विधी और मेरा बेटा विशेश है सः, यह पिछली दो महिने से गायब है यह तो महिने से गायब है? और आप अब आ रही हैं मेरे बाश Sir, जह अब हो अब रहती हूं और मेरे दोनों बच्चे यहां कान्टूर में मेरी बड़ी बहन रिमा के साथ रह रहे हैं दो भाईने पहले जब मैं अपनी दीधी से मिलने आई तो उनके घर पर ताला लगा हुआ मिला सर तब मैंने अपनी बेटी विधी और रीमा दीदी को फोन लगाया तो उनके फोन नहीं लग रहे थे तब मैंने रीमा दीदी की बेटी परी को फोन लगाया तो उसने मेरा फोन नहीं उठाया और मुझे मैसेज कर दिया कि वो लोग कहीं गूमने जा रहे जब मैंने उससे पूछा कि विधी और रिमदीदी का फोन क्यों नहीं लग रहा तो उसने मुझे रिप्लाय किया कि उसी अरिया में नेटवर्क नहीं है वो फो गए कहां ते कुंड़ी? सब ये ये परी ने नहीं बताया सब सब मैं जब जब परी को फोन कर रही थी तो वो मेरा फोन नहीं उठा रही थी बल्कि मुझे हर बार ये मैसेज कर रही थी कि हम लोग जल्दी लोट आएंगे सब मुझे लग रहा है कि ये परी ना दो महीने से मुझे घुमा रही है सब मुझे लगता है कि मेरे बच् momentum के साथ की रीम दिदी को भी उसनतना अरही जी, परी अपनी माँ और अपने कजन अमेन आपके बच्छे को क्यों लुक सान कुछे जाएगे? सो क्यों कि परी मेरे बच्छे से चड़ती थी एक बार तो परी ने परी ने मेरे बच्चों को धंकी भी दिल्वाई थी सर। मॉम, अभी परी दीदी का बॉइफ्रेंड आये था और वो मुझे और विछेश को धंकी दे के गया कि मा में भाट द्या लेगा परी का बॉइफ्रेंड कौन है? सब मुझे नहीं पता उसके बाद जब दीदी से बात की मैंने तो उनोंने कहा था पाइल परी का कोई बॉइफ्रेंड नहीं है तुम्हारे बच्चे बेकार में हमारे बिच गलत फैमी पेदा कर रहे है अच्छा, वो क्यो गलत फैमी पेदा करेंगे दीदी? आप मेरी बस परी से बात कर वो परी, मौसी से बात कर हमें कोई बात नहीं कर नहीं है इन से कह दीजी आके लेके जाए अपने बच्चों वो फालतु जीना आराम कर रखा हमारा सब मुझे लगा था कि अब उनके बीच में सब कुछ सेटल हो गया इसलिए सब एक साथ भूमने चले गए मुझे नहीं पताता सर कि परी मेरे साथ इतना बड़ा गेम खेल रही है आपकी बड़ी दीदी रीमा जी के husband तो होंगे रीमा दीदी भी मेरी तरह विड़ो ही है सर प्लीज प्लीज कैसे भी करके मेरे बच्चे और इमा दीदी को डूण निकाले है सा हम पुरी कर्सेश करें अर्मा सर्फ ताला तोलो सर्फ हलो स्क्यूज में सुनिए इधर आई सर रीमा उनकी बेटी परी कि दोनों कहा है पता नहीं सर बहुत दिन से नों को देखा नहीं अच्छा यहां रीमा के साथ उनकी बेटी परी के अलावा यह दोनों बच्चे भी रहते थे क्या हां सर यही रितत है सर कुछ दिन पहले मैंने एक आदमी को यहां ताला लगा के जाते हो देखा था कौन था वह आदमी यह तो नहीं मालूम सर लेकिन वह आदमी अक्सर परियोर उसकी मात से मिलने यहां आया करता था प्रियोरा भ्राव को साक्ता भी करेंवा यहां यहां ताला सर्थ यह देखिए सर्थ यह देखिए यहरे बच्ग अधिर कोई बाहर घूमने जाने का ब्लैंड बनाएगा, तो गर को इस तरह से क्यों छोड़के जाएगा? कटीवी सब्जिया, भीगेवे चने, डिटर्जन में भीगेवे कपड़े, सारे घर के खुलेवे फड़ते, मतब जब घर को लॉक लगाया गया है, तो घर एक्टिव स्टेट में था, सर फाइल ने बतायते है कि विधी और रीमा का फोन बन दे लेकिन परी का फोन चाली है, पड़ जब से कंप्लेंट फाइल हुई है, तब से परी का फोन भी बनता है, पता लगाओ, सब के फोन काब और कहां बन दुए, घर को असे से सर्च करो, और जिस आदमें को लॉक लगा कर जाते वे देखा गया था, स्केच बनो हो से, ओके सर, अरे मना किया था ना उसको प मेडम वो मुकुन भाई फिर से एक पार्टी का पैसा लेके भाग गए, भाड में गया मुकुन, और भाड में गया ये बिस्नेस, पथा नि, पथा नि, किस नर्ग में भज गई हूं मैं, और मेरे बच्चे, तुरे बच्चे, इंस्पेक्टर दिनेश, मेरे पैसे कब दे रही है? देखो, देखो, तुम को जादे ही पैसे मान रहे, तेरे सारे कांड चेपा के रखे है मेरे साथ ताला कांड ही मत करना है, सर, ये उस आदमी का स्केच्च है, जो परी के घर पे ताला लगा के चाते वे दिखाए गिया है, परी कि भा उसे पैल को पलाओ, शायद वह इसको जानती हो, लेकिन सर, वो तो भपाल चली गई है, होट, वो तो अपने बच्चे को ले दर इतर इतना कंसर दिखा रही सर, उसने बताया कि वो वहाँ किसी केस की हेरिंग के लिए कोट जाने वाली है, किस केस की हेरिंग? सर, एक लड़की की मॉलेस्टेशन का गेज, और सर, पायल भौपाल में अपने एरिया के महिला समाज की अध्यक्ष भी है, सर, कमें, सर, पायल के बेटी विधी और पायल क पायल के लिए, सर, पायल के बेटी विधी ने अपने पायल से काहा था कि परी के बॉइफ्रेंड ने उसे और उसके भाई को जान से मानने की दम्की दिया, उसके बाई-फरेंड के बारे में कुछ भणा चला है, मैं पता कर वारह हूं, सर, मैंने डॉमिन हिल्स पुलिस से अगर यह लोग वहां पे गया हैं, तो कही ना गे तो रुगई होंगे, परी, रीमा, पर्विधी, इनके डेबिड और क्रेडिट कार के टाजिक्शन के बारे में पता करो, हो सकता है, इनोंने कार्ड्स पे मिल्ट किया, उसे शायद हमें कोई क्यो मिल जाए, और उस आत्मी परी के बारे में पता करो, जो परी के घर को ताला लगा कर जाते में देखा गया है, यह सब, विक्रम संभालो इस पुलिस वाले मो, दस लाग से एक रुपया जादा नी दूंगी इसे में, जरुट से जादा मूँ फाड़ रहा है वो, तो बढ़ दे ना उसका मूँ, पु अज़े चुपातर मर गया है, और उसका भाही मुकुर, पार्टी के दो करोड लेके पता नी कहा भाग गया है, यह बेवकुप संजाये तुने मुझे, ना तेरा पती मरा है ना तेरे देवर भागा है, उसकी लिए तुने मुझे बात्रूम में बं कर दिया था, देख, मेर अज़े आप 25 विजवार देए, अज़ा भागा है, हलो, पायल वो आदमी आपकी बेहन के घरपत ताला लगा कर जाते वेए देखा गया था, आप जानती है उसको? नाइए सम्में भी जानती है, पर सम्मेरे बच्चे और दीदी के पारे में कुछ पता चला हूं हम पता ल सर, विलार डॉमिनी हिल्स के किसी होटल, ड्रेसोट या लॉट से कोई इंफोर्मिशन ही मिलिया, पर परी के उस फोटो के बेग्ग्राउंड में जो जगा रिखाए दे रही है, वो डॉमिनी हिल्स का एक पिक्किनिक स्पॉट है, और वो फोटो मॉफ्ट भी था, चलो मान सर, जिसके इस्तमाल से लाश को जल से जद गला दिया जाता है, और फोरेंसिक रिपोर्ट के मुताबे, इसकेलेटन, 15 से 19 साल के बीच के लड़के गाता, और सब पायल के बेटे की उमर 15 साल थी, एक मिला रहा, तुम कहना चाह रहे हो, इसकेलेटन पायल के बेटे सर, साथ दिन पहले, परी के खिलाफ वहाँ एक दोकाचड़ी का केस दर्जी है, साथ दिन पहले, परी के खिलाफ वहाँ एक दोकाचड़ी का केस दर्जी है, साथ दिन पहले, जी सर, सर, इस कमलनात नाम के आदमी ने, दो महने पहले परी की कंपनी को एक बड़ा ओडर और पांच लाख रूपर एडवांस दिये लेकिन सर्फ परीनिय वोडर पूरा नहीं क्यों जमीन हमें पसंद है पर आप बजट बहुत हाई बता रहे हैं मेडम ज्यादा का हैं आप बताओ इस एरिया में न कोई सीभी पांसो गस का प्लॉट 60 lauk rupay से कम का नहीं है और हम आपको सिर 50 lauk में ही दे रहे हैं पूरे 10 lauk rupay कम है आप एक काम कीजिये हमें आधी जमीन 25 lauk तर बाकी की आधी जमीन हमसे कोई 15 lauk में भी नहीं खरी देगा डोन्ट वरी, जब हमारा बिजनस आगे बढ़ेगा, तो बाकी की जम्मीन भी हम ही पर्चेस कर लेंगे, एक काम कीजिए, ये लीजे टोकन अमाओ, और डिल फाइनल कीचे नहीं सर, मेरा बेटा नहीं मर सकता, वो पक्का किसी और का स्केलेटन होगा पाहिल जी हम भी यही चाहेंगे कि आपका बेटा बिल्कुँ सही सलामत हो, हम उस स्केलेटन के डिने से आपका डिने मैच करके बस अपना डाउट के लिए रकना चाहेंगे डाउट, इसा डाउट और आपको क्यों लगता है कि वो स्केलेटन मेरे बेटे विशेश का ही है देखे पाहिल जी, वो स्केलेटन हमें डोमेनी हिल्स पर देखा डोमेनी हिल्स पर ही परी, रीमा, विदी, इन सब के फोन स्विच ओफ यह यह देखे विदी का फोटो भी डोमेनी हिल्स पर ही खी जागा है इसे नहीं सर् यह फोटो तो बहुत पुराना है लगभग एक साल पुराना मैं दोनों बच्चो को लेकर डोमेनी हिल्स गई थी यह फोटो वही का है, सही मैंने क्लिक की थी सरभ तो मुझे यकीन हो गया है यखीन हो गया है कि ये पूरा गेम ना उस पर ही कही है हमें विदी के कॉल डिकोर्स में ना एक सुन्डू नाम के लड़के खाना पर देना है ये फोन अपन्द है उसकी काफी बाते होती थी विदी के साथ ये ये है वोसुन को सबते है ये विदी का बाइफ्रेंड हो आप जानती है इसका नहीं सर मैं सच बोड़ रहा हूं सर मैं किसी विदी को नहीं चानता 9-8-7-6-3-5-7-6 तरे नंबर है नहीं नहीं सर ये मेरा नंबर नहीं है ये नंबर तेरे इनाम और तेरे अडरेस में रेस्टर आप समझा लेकिन सर मैं ये नंबर तो इस्तिमाली नहीं करता सच तो बटा उडिवाले क्याम तेरे से अब आप टेंशन मतलो एक और काम उस मुकुंद को पकड़ो मेरा गेम खराब करने में लगाई ये मतलब देवर से ज्यादा आप नेताजी में इंट्रेस्ट है तो मैं या कोई और भी अपने काम से काम लुको इस काम के भी अच्छे पैसे मन जाना है मेरे पास तेरे आशिक को डूणने का टाइम लिए इस वनो बोल रहा है सर कि ये विदी को जानता तक नहीं है तो ही ऐसा थो नहीं कि इसके इटी का इस्तेमाल करके किसी नंबर हासल किया हो ऐसे इस पे भरोसा नहीं किया जा सकता है इसके एक-एक अक्टिविटीटीज पता करो तो फैमिली के चार लोग गया हुए है और मैसेज में लिखाया है कि विदी, विशेश और रिमा तीनों डॉमेनी हिंट से भॉपाल के लिए निकल गया है लेकिन सर अभी तक वो भॉपाल पहुंचे नहीं है कहीं ऐसा तो नहीं है कि उनको कहीं और पचा दिया गया है इसलिए हमें मैसेज भेज के बठकाया जा रहा है सोचने वाली बात ये भी है कि क्या वाकई में मैसेज परी ही भेज रही है या पर उसका फोन को इस्तमाल कर रहा है सर हमारी कंपनी का वेब पोर्टल भी लाँच हो चुका है और कस्टमर्स के काफी पॉजिटिव रिस्पॉंस मिले है हमें सर अभी तो मुझे अपनी ब्रांचेस अबरॉड में भी उपन करनी है सर बस आप एक छूटा सा काम कीजे हमारे गोडाउन के लेंड के लिए पचास लाग रुपे इंवेस्ट कर दीजिए आपके छोटी से इंवेस्टमेंट से आप हमारे ग्रोइंग बिजनेस के पार्टनर भी बन सकते हैं सर विधी, रीमा और परी के काट रंजर्शने से तो कुछ नहीं मिला लेकिन परी के बैंक आइकाउंट से पता चला है कि उस कंपनी में तीसरा पार्टनर भी है यह देगे सर यह तीसरा पार्टनर राजीव खनना है परी के घर पर ताला लगा के जाते हुँ इस चीगो देखा गया था और इसी ने साथ दिन पहले उस एकाउंट से पांच लग में ट्रोगी है उठाला देखिए आप लोग मुझे परशान करके अपना बात बरबात कर रहे है पुरा वक्त तेरा प्शरू हुआ है सर उन मा बेटी को बुरे वक्त में समाला था सर मैंने परी का पिता दोस्त था मेरा सर उसके गुजरने के बाद मैंने उनके मुदद की उनके बिजनेस में पैसा लगा और जब बिजनेस चलने लगा तो वो लोग मुझे से पलना ज़ाडने लगे सर अंकल आपने सिफ पांच लाग रुपे दिया है पर सारी मैंने तो हमने कीना इस बिजनेस में अब आप बैठे बैठे 30% प्रॉफेट लेते हैं जो कि साल का 10-11 लाख रुपे होता है अरी, तुम कहना क्या चाहती है? मैं सिफ इना कहना चाहरी है, अंकल कि आप अपने पांच लाख रुपे लीजे और एक्जिट कीजे इस बिसने से इसलिए तुन आम से अपनी नफरत निकाल ले अरे, नहीं सर, मैंने कुछ नहीं किया सर बलकि उन्हें तो कोई दूसरा इंवेस्टर मिल गया था जिसके शैपर वह लोग मुझे निकाल रहते सर, पक्का वह लोग उसी के चलावे के चिकार बनें सर कौन अब इंवेस्टर? वो तो मुझे मलूम नहीं सर, लेकिन जब मुझे पता चला कि वो लोग गायव है तो मुझे लगा कि मेरे पांच लाग भी डूब जाएंगे तो मैंने अपना पैसा निकाल लिया सर और सर वो चेक भी मुझे परी नहीं थियाता उनके घर पे ताला लगा कर जाते वे देखा गया तुझे क्या काणि क्या था मा? अरे सर मैंने कोई काणि कियाता सर उस गर की चावी हमेशा से रहती थी मेरे पास मैं तो यह देखने के लिए गया था कि सब ठेक तो है सर मैं सब कुछ आपको बताने वाला था सर फिर मुझे पता चला कि वो लोग गूमने गए हैं तो मैं सोच हो पड़े यह साथ एदा जी आपकी पायल के देवर को ढूंड के उठा लिया मैंने तो खुशकाबरी दे दूँ यहां इस पायल के आंसो तो रूख ही नहीं रहे हैं यह आसु हमें तुबो देंगे लगता है गेम पलटना पड़े ला जलाजीव का गेम समझने के लिए इसको बाहर जाने देना ही देतर हो और मैं काम करो, जाने दर्सको और नज़र अर नज़र अखो इस पर और यह भी बता करो कि परी को कोई नए फेस्टर मेला तो सर एक बतार, सर परी की कंपनी का जिस बैक में अकाउंट है, सर उसी बैंक पर परी का एक लॉकर भी है, सर हो सकता है कि उस लॉकर में हमें नए इन्वेस्टर से जोड़ा को डॉकुमेंट मिल जाए? ठीक है, मैं बैंक लोगर खुलवाने की परमिशन लेता हूँ मैजिस्ट्रेट से, सर आना रहा, सर विदी के सोचल मेडिया अकाउंट में प्रणार नम के एक लड़के का अकाउंट मिला है, कौन है प्रणार? ये फेक अकाउंट है सर, पिछले दो मैंने से ये अकाउंट से दो साल में साथ लड़ीकों को फासा गया है, और ये साथो लड़की अभी तक आयब है, ये साथो लड़की अपने घड़ से कैश और गहने लेकर गई थी, और अभी तक वापस नहीं लोटी है, सर हो सकता है, विदी भी इस एकाउंट के चंगल में फस गई है, ये यहां त इसका असली नम क्या है, ये दिखता कैसा है, साइबर सेल को अभी तक कुछ पता नहीं चला है साथ, भाय दूर, कृतिका, प्लीज, जल्दी से हाँ कर दो, तुमारे खिषड़ी यहां नहीं पकेगी, अच्छा, पकेगी, और अगर नहीं पके ना, तो यहां से उठा कर ले आज़ा, आज़ा आज़ा, आज़ा को टो, चलो, वाय, बाय, वाय, पकूछ दिन पहले दॉमेनिल से तक्रीबद साथ कुलमीटर दूर, एक जगह पर कनस्टेशन का काम चुरू होगा था, घुदाई के दौरमास यह दो इसकेलेटन मेले थे, उन पर तुमारे कहने का मतल विए उम्र 25 साल देशार और रीमा की 45 साल, हालां कि फॉरेंसिक उन दोनों कंकालों की डियने प्रोफालिंग कर रही है, और हो सकता है सर वो दोनों कंकाल रीमा और परी के हो? अभी तर कुसे स्केलेटन की भी डियाने रिपोर्ट नहीं आई है, इसका हम रिशेश का साज रहे है, हो सकता है सर, चौथा कंकल वहीं कहीं है, हाला कि उस एरिया में और चान्मीन की ओडर थे दिया है, सर, कमें, सब परी के लोकर से नए इंवेस्टर का तो कोई डॉकमेंट अब परी डीलर है, सर, मैंने इसके बारे में पता किया, इसने अब वो जमीन उन्हें पचाच लाग रुपे में बेच दी थी, और मुए उस पंदरा दिन बाद में उस जमीन की रजिस्ट्री भी थी, सर, लेकिन पर व अचानक कहने लगी के, देखे, हमारे इंवेस्टर न पंदरा दिन में पैसो का इंतिजाम नहीं कर पाएंगे, उसके लिए हमें थोड़ा सा मौलत चाहिए, फिर सर, उन्हें हमसे कुछ समय मांगा, और हमने दिया भी सर, लेकिन वो बापस ही नहीं आई, और हमने उन्हें फोन भी किया, पर उनका फोन तो बंद आने लगा, फि सर, वो अकसर किसी इंवेस्टर के बार में बात तो किया करती थी, तर मैंनों उसे कभी देखा नहीं सर, मैंनी जानता वो कौने सर, देख मुकुल, हम दोनों एक ही गंगा में नहाएं, लेकिन आप गंगा महली नहीं, पवित्र हो रही है, जो हमारे दंदे के लिए मिलकुल रही है, जो हमारे नहीं सर, पायल के बार में इसे चिंकल तुझे दे जोते है, और पायल का क्या करोगे? क्या क्या होता है? जय से उसके बेटा-beटी कायब हो है, वैसे ही पायल भी घाब हो जाएगी, कानपूर से. पाइल परी के बिजनेस में इन्वेस्ट कर रही हो ये इन्वेस्टर इन की जान पर इचानका हो I mean पाइल मेला समझ की अध्यक्षा है MPK काई अगर पाइल परी के इन्वेस्टर के बारे में जानती है तो हमसे चिपाएगी क्यों पदा नहीं सार लेकिन पाइल के बारे में बहुत अजीब बात पता चलिया है कि दो मही ने पहले तक स्वागंती फिर अचानक से पाइल ने अपने निबड से बोला इनके पती बिजनेस पे पंजाब गए ते और वहां एक एक्सी रेंट नों की मौत हो गई है यह सर अ हलो पायल मैं अविनाश अविनाश हाँ मैं तुम्हारा और दोनों बच्चों का फेक पासपोर्ट वनवा लिया है अब इंडिया से निकलने का वक्त आ गया है पायल इस केस का ऐसा चरित्र जिसके जीवन की कई अनकही कहानियां थी लेकिन इस गुणा की कहानी परी की जिंदगी से क्या वास्ता रखती थी प्रत्थम और राजीव की इसमें क्या भूमी का थी वो इन्वेस्टर कौन था जो परी के बिजनेस में पैसे लगाने वाला था वही पायल की बेटी बिध की जिंदगी में भी पूलीस सोनू और एक ऐसे लड़के की तलाश कर रही थी जो कई लड़कियों को विक्तिम बना चुका था इन गुणाहों का असल मकसद आखिर क्या था सर यह जगा मारे थाने से तक्रिबन फांच कुलिमेटर की दूरी पर है आज पायल ग्यारे बजी थाने आनवली थी मैं लगा था और इसकी वाज़े से पायल की डेथ हो गए टेंपो का नमर नो उठवा था नहीं सर लेकिन विट निस्ने बताए कि टेंपो कुछ औरेंज अब बाइट कलर का था मैंने शेर के सारे एक्जिट पंट पे नाकाबंदी करने के लिए बोल दिया है उस टैंपो का जल्दी पता करो हो सकता है पायल का एक्सिदेंट नेपल की मदर हुआ और मदर को एक्सिदेंट की शगल देने की को सिच किज जा रहे है सब्सक्राइब काहा है और यह पेपर तो कुछ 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 कमझ कामें अर्फिरी जे अगाड़ी जी दूसरा फोन मिला है उसमें फेक आईडी गा सिम्या और से यह चार्ट पेपर सेते की चार्ट पेपर जैसे लग रहे जिसे एंपिमें ग्रो चला रहा है इस सट्टे को चलाने वाला कुंडली किंग के नाम से फिमा से वहाँ पे एक स्पेशल सेल को इस कुंडली किंग को पकड़ने का मिशन भी मिला था I know ये शेर बजार की तर्स पर खिले जाने वाला सट्टा है ये लोग शेर मार्केट की किनी भी 12 कमणियों को पकड़ कर उन पर सट्टा किल बाते हैं उन कंप्रीज को एक नंबर दिर्या जाता है जिन कंप्रीज के शेर उपर या नीचे जाते हैं उन पर ये कैश में ऐसा लगवाता है मान लो दो, छे और नो इन लोगों ने इन कंप्रीज के शेर उपर गए तो जिन लोगों ने इन कंप्रीज के उपर पैसा लगा है उनको शेर मार्केट का डबल प्राइस मिलेगा और दूसरी तरफ मान लो चार, पाँच और आठ इन कमचीज के शेर नीचे की तो जिन लोगों ने इन पे पैसा लगा है उनका पैसा डूप ड्यागॉन को कुछ नहीं लेगा है यह करूरों का गार कानूनी धंदा है यह लेट 60 में अत्री और राउफ लाला जैसे डॉन ने बॉंबे में क्राइम शुरू किया तो राज भी सटक खिलगाती होगी तेखों पायल का हजबन क्या करता था यह अभी तक क्लियर नहीं है सस्पेंस बना वर और पायल के कॉल रिकॉर्स में पॉलिटीशन फ्लीस ओफिसर्स के नंबर में जाहिर से बाते इस तरह का दंदर पारोफन लोगों की मदद की वेना तो नहीं क्या अभी तेख हम परी पर शक कर रहे थे पायल भी लगातार परी पर शक कर रहे थे लेकिन परी तो खुद मारी जा चुकी है और पायल की बेटी विधी का कोई किलो नहीं मिल रहे है अचे ब विधी के सोचल मीडिय अगांट में जिस लड़के का फीक प्रोफाइल से फाइनली तुमने शादी के लिए हां कर दी है और मुझे ना तुम्हारा पेशन्स लवल बहुत अच्छा लगा तुम्हारे लिए तो मैं साथ जनम तर ग्रेट कर सकता हूं अच्छा यह फिल्मी रोमन्स नहीं है फिल्मी अब जो होगा वो सब रियल होगा पायल अरु कु सुर्सल वर्कर थी साइध किसी ने अपना गुनाद चुपाने के लिए उसे बद्नाम करने की कोसिज की हो एए लगता है पायल को काफी अच्छी तरह से जानता है यह टें यह टेंटा जी कही ऐसा तो नहीं कि और पायल की छवी को बचा कर आप अपनी चवी बचानी सी पर पायल रुसके इसमेंट को तो आप काफी अरसे से जानते हैं तो आप ये भी जानते होंगे कि पायल का इसमेंट का बिजनस क्या था हाँ वो शायद आरें स्काइब में डील करता था इसके अलावा मैं कुछ नहीं जानता उसके बारे पर सर एक्शली मैं उस लड़की का केस देख रहा था जिसके इंसाब के लिए पायल अड़ रही थी बस उसी से लिसले मेरी पायल से बातचीत होती थी और कुछ नहीं बाते तो तुमारी मेता मिकरम से भी होती थी आप कहना क्या चाहते हैं अगर तुमारे और विकरम के बीच को एक खिचली पख रही थी तो तरकाम लगा दे लिए अगर तुम इस जंजाल में नहीं फसना चाहते हैं इससे बार में करना चाहते हैं तो मैं सपोर्ट करूगा तुमारा सोच के बता देना पुचे सर पायल के कॉल रिकॉर्ड में तो ज्यादातर नंबर पेक आइडिस के है मतलब इस बात के पूरे चांसेज है कि पायल उस कुंडली की दुनिया के कई राज जानते हो सर अम लोग इस एंगल पर भी काम कर रहे थे कि हो सकता है कि यह पायल परी के बिजनेस की इंवेस्टर परी के कॉल रिकॉर्ड में पायल के देवर मुकुंद का नमबर मिला है उसने परी को दो-तीन बार कॉल किया था है काउट? सर अभी तो वो गायद है मैं पता लग वारा हैं सर वो काउट थे सर, साइबर सेल ने उस लड़के से जुड़ी कुछ इंफर्मिशन ने का लिए जिसका फेक एकाउंट विदी के सोचल मीडिया अकाउंट में मिला था स्किज़ में सर सर वो एकाउंट साथ अलग अलग साइबर कैफे से उपडेट हो रहा था चली इसकी फिलाल तो नहीं सर लेके लास्ट टाइम ये लड़का दिली के एक साइबर कैफे पे देखा गया था इसका पता लगाने के लिए मैंने अपने ख़बियों को काम पे लगा दिया सर सर मुकुंद के एक इंफोर्मिशन में निया उठाय था मतब अरेस्ट किया था था है सर अरेस्ट नहीं किया था शायद के ड्नैप किया था सर उस खबरी ने ये भी बताया कि भॉपाल में एक घर है जो बाहर से सील्ड है और सर उस घर के बार डिस्पूटेड परोपिटे का एक पेपर भी लगा हुए ये देखिए दो ये घर पाइल की पती अविनाश के नाम से है और सर उसने ये भी बताया है कि इस घर में पीछे से आने जाने का एक रास्ता है उसने कई बार लोगों को आँ से आते जाते देखा है मतविये सील, कोट का नोटिस, शिया सब कुछ फेक है ये शायद लोगों के आँकों में भूल जोगना के लिए वर्मा तुवारे कबरीने टीब दी थी कि देखे पीछे जाने का भी को रास्ता है जी सर्थ सार्थ चले आजम भाई साथ नंबर पर कितना? मेरे साथ करो सर्म भाई सर्थ सर्थ सर मेरी बात तो सुन सररे सब दखकरो सर मानते हैं हम अभीनाज बनिया का दूंदा चला रहे लेकिन हमने किसी का मड़न ही किया सर तु परी के भी टेच में था परी के बिजनस में तू इनवेस्ट कर रा था हाँ सर मैं खुद जानकर हैरान हूँ कि वो एकदम से कैसे गायब होगी और मैं परी की माँ और अपने बड़े भाई के बच्चे विदी और विशेश को क्यों मारू हुआ सर पायल का भी नाम जोड़ तुरे बड़िवार को मार के अपने भाई का विद्नस अड़ अपना चाहता था हा अड़ अपना चाहता था लेकिसी का मध्र नी किया सो मैं खुद हैरान हूँ कि užफभीनाश भी जिन्दा है अभीनाश जिन्दा है हाँ सर उसका और पायल का बच्चों के साथ इंडिया से भागने का प्लैन था सर मैंने तुम्हारा और दोनों बच्चों का फीक पासपोर्ट रण वालिया है अब इंडिया से निकलने का वक्ता आगया कहा है अविनाश सर इसके बारे में कुछ नहीं मालूम सर में सर बिल्कुल सच बल रहा हूं सर हाँ सर बले ही अविनाश भी है यह दंदा पहले कर रहे है लेकिन इस धंदे का असली मास्टर माइन वो विक्रम है सर उसने मुझे पायल और अविनाश को मोरू की तरह स्तमाल किया है सर इस धंदे में यह सब उसी का कियादर है सर मेरी बाद पर यकीन कीजिए सर मैं सच बोल गा सिर्फ मुकंद के स्टेटमेंट के बेसेस पर विक्रम के साथ सकती नहीं दिखा जासे सर ना तो सनेता को छूना असान है और ना ही मुकंदन नवीन को अपनी कस्टडी में रखना पोसे बले है क्योंकि MP के स्पेशल चलने है उनकी कस्टडी मांगते है सार सर खबरियों से लड़के के एक टिप में लिए जो फेक सोचल मीडिया अकाउंट से लड़कियों को फसाया करता था तर उस लड़के का नम कपिल है और वो दिल्ली की एक लौज मी चुका हुआ मैं मांगता हुँए मैंने कई लड़कियों को अपने जूटे पैर के जाल में फसाया था लेकिन मैंने किसी का मर्डर नहीं किया सर पर कहा है साब लड़किया वो सब अपने गहने और पैसे लेके मेरे बास आती थी और उनको लूटके प्रोथल में बेश देता था था विदी का है विदी के बार मुझे नहीं पता विदी के बार मैं मैं उसको फसाने कोशिच ज़रू की थी लेकिट वो फसी नहीं थी सर असे नहीं बो लगा है नारंग का उब बाहुष से कपिल जैसे बड़े क्रिमिनल और कुंडली किंग नाम से विख्यात करोडो रुपय के गयर कानोनी धंदों का खुलासा करने के बावजूद भी पुलीस परी रीमा विशेश के कतले और विधी के गायब होने की पहली नहीं सुलजा पाई थी पायल का पती अभिनाश अभी फरार था पुलीस कोई पुखता सुबूत नहीं जुटा पा रही थी और इस केस की कडियां जोडने के लिए पुलीस अब इन सभी विक्टिम के अतीत और वर्तमान से जुड़ी हर एक बात को बारी की से स्टड़ी कर रही थी सर तकरीबन एक साल पहले कानपूर में कृतिका नम की इस लड़किये का सुषाइट केस फायल हुआ था और तब इस केस में लोकल पुलिस ने परीस इंक्वारी की थी कैसी इंक्वारी? दरसल क्रितिका का एक फोटो सोशल मीडिया पे वायरल हुआ था जिसमें इसका नाम और लिखा हुआ था जिसमें ये पोट्रे करने की कोशिश की गई थी कि एक प्रोस्टिट्यूट है पर इजी लिए अविलेबल है बस इसी बासे दुखी होकर क्रितिका ने सुसाइट के लिए लेकिन इसका परीसे क्या लेना देना था एक्चुलिए सर जिस आयम ये नंबर के फोन से वीडियो अपलोड़ हुआ था वो फोन परीसा था परीसे जब इंक्वारी की था उसने बताए कि इसका फोन चोरी हो ग की थी लेकिन वो इतनी बड़ी बड़ी बदनामी सह नहीं पाई और इसके लिए जिम्मेदार जिसको मांने है परीको तो जानती ही हो गया जिस पर आपकी बेटी को सुसाइट करने के लिए उकसाने कारूप लगा था परीवार खतम हो गया उसका वो और उसकी माह मारे गए मौसी मारी के यसका और उसकी मौसी के दोनों बच्चों का भी मटन हो गया ताप कहना क्या चाहते है साब यही शायद आपने अपनी बेटी का बदला दिया पस कुछ भी मत बोलिये साब मैंने ऐसा कुछ नहीं किया अ तो पता चला कि क्रिटिका की सूसाइड से पहले उसकी मंगनी हो चुकी थी और तो उसकी शादी इस धुरूब नाम के नड़के से होने वाली थी तुब इस धुरूब नाम के नड़के में कोई अंगल मिला सर बहुत ही चौकाने वाला एंगल मिला सर डेड़ साल पहले तक यह दुरूब परी का भी बॉइफेंट था और सर फिर जब हमने परी के सोशल मेडिया अकाउंट चेक किये तो सर उसमें इस धुरूब का भी अक हत्या के दोरान जिन जिन लोकेशन पे परी कपोन एक्टीव था थोड़े ही डिस्तेंस में कई लोकेशन पर दूगका थो खंव ऑसर यज है खृक का की आणता होना की दूरूब कान हैesta ते कृतिका के बाप में सब कुछ बता दिया है मैं अब तु बोले गया बुल्वाइट से रहे तो इसलिए मैंने वारा था उनको परी को मेरी और कृतिका की नजदी के आखरती थी मैं कृतिका से शादी करना चाहता था लेकिन उसने कृतिका के साथ मैं परी से बतला लेना चाहता था इसलिए मैंने उसे ये जताया कि कृतिका को खोने के बाद मैं पूरी तरह से उसका हो गया हूँ फाइनली तुम्हें ही लाइफ में आई गए सिर्फ परी की माँ जानती थी कि वह मुझसे मिलने आई थी वो मुझे शक जता सकती थी, मैं फस सकता थी इसलिए मैंने पॉल करके उन्हें ही फसा थी परी कहा है तू? जी मैं PSI सदानंद बोल रहा हूं यह नंबर जिस लड़की का है उसका डोमीनी हील्स में एक्सिडेंट हो गया है वो ठीक तु है ना? जी हालत थोड़ी क्रिटिकल है आप जल्दी से डोमीनी हील्स पर आके मुझे फोन कीजिए हाहाम, हाम हाम अभी आरे, हारे हभी लेकिन परी की माँ विधी और विशेश को अपने साथ ले आई और परी के नंबर पर फोन किया मैंने उन्हें फसाया मैंने उन्हें डोमिनी हील्स के एक सुनसान इलागा पर बुला लिया आपको भटकाने के लिए मैंने परी का फोन एक्टिव रखा और उसकी मौसी को लगातार मेसिजिस भीजता रहा उसके फोन में जो मौजूद फोटोस थी उन्हें शोशल मीडिया पे अपलोड करता रहा ताकि आपका शक सीधा परी पेचाए और जब परी की मौसी पायल को यह सब कुछ पता चलकी तो उसको भी मार दिया तूने नहीं सर मैंने उसकी मौसी को नहीं मारा विदी को मार के कहा गाड़ा तूने किदर पायल भले ही अपने पती के क्राइम का हिस्सा बरी लेकिन अपने पच्चों के लिए उसके जजबातों ने कहीं न कहीं उसमें ये भावना जरूर पैदा कर दी थी कि जूट और अपरात की रा हमेशा बरबादी की तरफ ही लेकर जाती है लेकिन दुरूफ और कृतिका के पिता का कृत्य और भी घृणा से भरा हुआ है इसी के साथ मैं सोनाली कुलकर्णी आपसे विदा लेती हूँ फिर होगी आपसे मुलाकात क्राइम पेट्रोल सतर्क में एक ऐसे ही चौंका देने वाले केस के साथ तब तक अपना और अपनों का खयाल रखिए आप जानते हैं हम सब एक मुश्किल दौर से गुजर रहे हैं कृपिया मास्क पहने, सैनिटाइजर का इस्तिमाल करें और उची दूरी बनाए रखें देखते रहें क्राइम पेट्रोल सतर्क जाए हिन और शौरी बनाए रखिए हिए हैं